परिचय। अरे रोहित, आज स्कूल कैसा रहा? पिताजी, आज बहुत मज़ा आया। और तुम्हारा खेल कैसा रहा? मज़ेदार। मुझे खेल में दूसरा स्थान मिला। बहुत बढ़िया। धन्यवाद पिताजी। पिताजी, उस कार को देखिए, उससे क्या उत्सर्जित हो रहा है? शीशा ऊपर कर लो बेटा। कार से उत्सर्जित होने वाला पदार्थ वायु प्रदूषण पैदा करता है। ये पदार्थ हमारे स्वास्थ्य को भी प्रभावित करते हैं और इनसे दमा जैसे रोग होते हैं। क्या हम इसे रोक नहीं सकते पिताजी? हम वायु प्रदूषण को विभिन्न तकनीकों का उपयोग कर नियंत्रित कर सकते हैं। क्या तुम जानने के इच्छुक हो? हाँ पिताजी। ठीक है, मैं तुम्हें वायु व जल प्रदूषण के बारे में विस्तार से बताता हूँ। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। वायु प्रदूषण व इसके नियंत्रण की व्याख्या करना। दिल्ली में वाहनों से उत्पन्न वायु प्रदूषण की व्याख्या करना। ध्वनि प्रदूषण पर चर्चा करना। जल प्रदूषण और इसके नियंत्रण के बारे में वर्णन करना। एकीकृत अपशिष्ट जल उपचार केस अध्ययन पर चर्चा करना। वायु प्रदूषण एवं इसका नियंत्रण। वायु, जल या मृदा का जीवों के लिए हानिकारक पदार्थों द्वारा संदूषण प्रदूषण कहलाता है। वैसे अपशिष्ट पदार्थ या वस्तु जो वायु, मृदा या जल को संदूषित करते हैं, प्रदूषक कहे जाते हैं। वायुमंडल का गैसों, द्रवों या ठोस अपशिष्टों के द्वारा दूषण जो मानव, पौधों व जानवरों के स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं, वायु प्रदूषण के रूप में परिभाषित किया जाता है। वायु प्रदूषण के कारण। जीवाश्म ईंधन वायु प्रदूषण के प्रमुख कारणों में से एक है। एरोसोल प्रणोदक व रेफ्रिजरेटरों में क्लोरोफ्लोरोकार्बन के उपयोग से वायु प्रदूषण का स्तर बढ़ रहा है। सल्फ़र डाइऑक्साइड धूम कोहरे के मुख्य घटकों में से एक है, जिसके कारण अम्लीय वर्षा होती है। धूल, पराग एवं अन्य कार्बनिक कणों के कारण बनने वाले धूम से भी वायु प्रदूषण होता है। सड़कों पर बढ़ता हुआ यातायात प्रदूषण की मात्रा को बढ़ाता है।
वायु प्रदूषण की नियंत्रण विधियाँ। एग्जॉस्ट गैस स्ट्रीम से धूल कणों को निकालने के लिए स्थिर वैद्युत अवक्षेपक यानी इलेक्ट्रोस्टेटिक प्रेसिपिटेटर का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे ही धुआँ युक्त गैसें अवक्षेपक यानी प्रेसिपिटेटर में प्रवेश करती हैं तो सर्वप्रथम ऋणात्मक आवेशित धातु ग्रिड के संपर्क में आकर ऋण आवेशित हो जाती हैं। तत्पश्चात धुएँ के कण धन आवेशित पट्टिकाओं की ओर आकृष्ट होते हैं। इस प्रकार इन धुआँ युक्त गैसों से धूल कण अलग हो जाते हैं और स्वच्छ हवा वायुमंडल में प्रेषित हो जाती है। मार्जक स्क्रबर। मार्जक गैस से गंदगी दूर करने वाला एक उपकरण है। वायु प्रवाह में उच्च दाब पर नोजल के द्वारा रासायनिक पदार्थ युक्त जल का छिड़काव किया जाता है। कुछ जल, खासकर यदि प्रावर्त वायु गर्म हो तो वाष्प में बदल जाता है और निकलकर विलीन हो जाता है। वाष्पित जल के स्थान पर स्वच्छ जल एवं रासायनिक पदार्थ डाले जाते हैं। इस प्रक्रिया से उत्पन्न कर्त एवं प्रदूषण उत्पादों को समय समय पर नाली के सहारे निकाल दिया जाता है। वायु प्रदूषण के प्रभाव। वायुमंडल में उपस्थित प्रदूषकों के कारण दमा जैसा चिरकालिक रोग हो जाता है। इससे फेफड़ों का कैंसर होता है। इससे चिरकालिक फुफ्फुस अवरोधी रोग यानी श्वासावरोधी रोग यानी ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज हो सकती है। ओजोन गैस के संपर्क में आने से हमारी आँखों में जलन एवं खुजलाहट उत्पन्न होती है। कार्बन मोनोऑक्साइड गैस हीमोग्लोबिन से अभिक्रिया करके खून में प्रवाहित हो रही ऑक्सीजन की मात्रा को कम कर देती है। दिल्ली में वाहन जन्य वायु प्रदूषण पर नियंत्रण, केस अध्ययन। दिल्ली का विभिन्न क्षेत्रों, उद्योग, परिवहन एवं आवास में विकास हुआ है, जिसके फलस्वरूप वायु प्रदूषण में वृद्धि हुई है। इससे स्वास्थ्य के खतरों में वृद्धि होती है, जो श्वास रोगों में हुई वृद्धि में स्पष्ट दिखाई देते हैं। पिछले आठ वर्षों में दिल्ली में वायु प्रदूषण के स्तर में पाँच गुना वृद्धि हुई है।
रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली में रहने वाले लोग सांस के साथ जहर ले रहे हैं। दिल्ली की हवाओं में लटकते अंतःश्वसनीय विविक्त पदार्थ रेस्पिरेबल सस्पेंडेड पर्टिकुलेट मैटर यानी आरएसपीएम की मात्रा लगभग 250 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर है, जो सामान्य से चार गुना अधिक है। वहीं नाइट्रोजन ऑक्साइड की मात्रा 50 से 55 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर है, जो कि 40 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर की निर्धारित मात्रा से कहीं अधिक है। इन प्रदूषकों के कारण श्वासावरोध, दमा, फेफड़ों में संक्रमण एवं जन्मजात विकृति जैसे रोग उत्पन्न हो रहे हैं। वायु प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी। वायु प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण अधिनियम सन उन्नीस सौ इक्यासी में संसद द्वारा पारित किया गया, जिसका मुख्य उद्देश्य वायु प्रदूषण की रोकथाम, नियंत्रण एवं उपशमन है। वायु प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण अधिनियम के मुख्य प्रावधान इस प्रकार हैं। किसी भी वायु प्रदूषण नियंत्रण क्षेत्र में औद्योगिक संयंत्र चलाने वाला कोई भी व्यक्ति राज्य board द्वारा निर्धारित मापदंडों की सीमा से अधिक वायु प्रदूषण के उत्सर्जन का निपटान नहीं करेगा, न ही उत्सर्जन करेगा और न ही निपटान की अनुमति देगा। राज्य board भी वायु प्रदूषण करने से किसी भी व्यक्ति को रोकने के लिए अदालत का रुख कर सकते हैं। राज्य प्रदूषण नियंत्रण board की अनुमति के बगैर कोई व्यक्ति किसी भी औद्योगिक संयंत्र की स्थापना नहीं कर सकता है। अनुमति देने या मना करने के लिए board औपचारिकताएँ पूरी करेगा। ध्वनि प्रदूषण। ध्वनि प्रदूषण से तात्पर्य वायुमंडल में मानव द्वारा उत्पन्न की गई उन ध्वनियों से है, जिनसे मनुष्य अथवा अन्य प्राणियों के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोतों में से कुछ इस प्रकार हैं। यातायात, शहरी क्षेत्रों में ध्वनि प्रदूषण का ये मुख्य स्रोत है। सड़कों पर यातायात में दिनादिन वृद्धि हो रही है। रेलवे स्टेशन, रेल के इंजन ध्वनि प्रदूषण का एक मुख्य स्रोत है। रेलों की शंटिंग एवं स्विचिंग क्रियाकलापों से ध्वनि प्रदूषण के स्तर में वृद्धि हो रही है।
ध्वनि प्रदूषण के स्रोत, औद्योगिक स्रोत। किसी उद्योग में प्रयुक्त मशीनें ध्वनि प्रदूषण का एक बहुत बड़ा स्रोत हैं, क्योंकि पेड़ ध्वनि को समाहित कर लेते हैं, इसलिए ध्वनि को कम करने हेतु उद्योग परिसर में वृक्षारोपण करने की अनुशंसा की जाती है। अन्य स्रोत, बॉयलर, कंप्रेसर, जनरेटर जैसे उपकरण भी कुछ हद तक ध्वनि प्रदूषण के कारक हैं। जल प्रदूषण एवं उस पर नियंत्रण। प्राकृतिक जल स्रोतों में हानिकारक रसायनों के मिल जाने की परिघटना को जल प्रदूषण कहते हैं। जल प्रदूषण के कई स्रोत हैं। नदियों में छोड़ा गया शहरों का अपजल एवं औद्योगिक अपशिष्ट प्रमुख स्रोत हैं। अपशिष्ट जल के केवल 10 प्रतिशत का शोधन किया जाता है। शेष जल जलाशयों में छोड़ दिया जाता है। नदियों में गिरने वाला कृषि अपवाह और खेतों का पानी जल प्रदूषण का एक अन्य कारक है, क्योंकि इसमें रासायनिक और नाशी जीव मारक पदार्थ होते हैं। घरेलू अपजल और औद्योगिक बहिस्रावी पदार्थ। घरों से उपयोग के बाद फेंका हुआ जल घरेलू मल जल कहलाता है। इसे सैनिटरी सीवेज भी कहते हैं। इस मल जल में लंबित पदार्थों के साथ साथ कई प्रकार की घुलनशील गंदी वस्तुएँ भी होती हैं। इन गंदी वस्तुओं में जैव पदार्थ तथा पौधों के पोषक पदार्थ होते हैं। भोजन और सब्ज़ी के अपशिष्ट इसके मुख्य जैव पदार्थ हैं और पादप पोषक पदार्थों का मुख्य स्रोत रासायनिक साबुन एवं वॉशिंग पाउडर इत्यादि हैं। घरेलू मलजल का निपटान एक गंभीर समस्या है। जैव रासायनिक ऑक्सीजन की आवश्यकता। सूक्ष्म जीवों द्वारा जैविक पदार्थ के अपघटन के लिए वांछित ऑक्सीजन की मात्रा को बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड या जैव रासायनिक ऑक्सीजन आवश्यकता कहते हैं। जैव रासायनिक ऑक्सीजन आवश्यकता की सहायता से उस जैव पदार्थ की मात्रा को मापा जाता है जो मल जल में अपघटित हो सकता है। ये मल जल शोधन संयंत्र के निर्माण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण पैरामीटर है। घुलित ऑक्सीजन जल की गुणवत्ता के निर्धारण का एक महत्वपूर्ण कारक है। घुलित ऑक्सीजन की सांद्रता जितनी अधिक होगी, जल की गुणवत्ता उतनी ही अच्छी होगी।
जैव आवर्धन। जैव आवर्धन यानी बायोमैग्निफिकेशन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बृहत रूप से सांद्रित नाशी जीव, मारक डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोएथीन यानी डीडीटी जैसे खास रासायनिक पदार्थों को आहार श्रृंखला के शीर्ष के प्राणियों को पहुँचाया जाता है। उदाहरण, हर पोषी स्तर पर डीडीटी की सांद्रता में वृद्धि, जैसा कि रेखा लेख यानी डायग्राम में दिखाया गया है। सुपोषण। जल के पुष्टिकारक गुणों के संवर्धन की प्रक्रिया, जिसके फलस्वरूप अक्सर प्रजाति विविधता बिगड़ जाती है, सुपोषण कहलाती है। जलाशयों में अजैव यौगिकों के मिलने और जैव अपशिष्ट पदार्थों के अपघटन से जल की पौष्टिकता में वृद्धि होती है। इसके फलस्वरूप शैवाल, खासकर नीलाभ हरे शैवाल का विकास तेज़ी से होता है और ये जल की सतह को पूरी तरह से आच्छादित कर सकता है। शैवाल के इस विकास को शैवाल प्रस्फुटन कहा जाता है। शैवाल का ये प्रस्फुटन जल में अक्सर विषाक्त पदार्थ छोड़ता है और अन्य शैवाल के विकास को रोकता है। विषाक्तता या ऑक्सीजन की कमी से जलीय जीव मर भी सकते हैं। औद्योगिक बहिस्रावी पदार्थ। औद्योगिक बहिस्रावी पदार्थ औद्योगिक कार्यों के फलस्वरूप पैदा होने वाला अपजल है। औद्योगिक अपशिष्ट में जैव और अजैव दोनों पदार्थ होते हैं। जैव अपशिष्ट पदार्थों में नाशी जीवों के अवशेष, विलायक एवं साफ़ सफ़ाई के तरल पदार्थ आते हैं। बहिस्रावी पदार्थों में अजैव अपशिष्ट पदार्थ हो सकते हैं, जैसे लवण जल और धातुएँ। जल प्रदूषण के प्रभाव। प्रदूषित जल पीने, मनोरंजन, खेती और उद्योग के योग्य नहीं होता। ये झीलों और नदियों की सुंदरता को धूमिल करता है। संदूषित जल से जल जीवन का नाश होता है। उसके जीवों की प्रजनन क्षमता में कमी आती है। ये मानव स्वास्थ्य के लिए भी संकटप्रद है।
एकीकृत अपशिष्ट जल उपचार, केस अध्ययन। अपशिष्ट जल उपचार एकीकृत ढंग से किया जा सकता है। अब जल के शोधन से पर्यावरणीय प्रतिक्रियाएँ होती हैं, जो मानव कल्याण के लिए उचित नहीं है। अब जल शोधन के फलस्वरूप खेती के हरियाली वाले क्षेत्रों में सिंचाई, नगर के मनोरंजनार्थ बनी झीलों, गोल्फ के मैदानों आदि के लिए ज़रूरी पानी में कमी आती है। शब्द ह्यूमैन्योर का अर्थ मानव अपशिष्ट है, जिसका पुनर्चक्रण कृमि खाद निर्माण की विधियों से होता है और जिसका उपयोग बागवानी या खेती के कार्यों में किया जा सकता है। क्या आप जानते हैं? 18 अक्टूबर सन 2012 को चौदह बजकर छत्तीस मिनट पर कोलकाता से जारी रिपोर्ट में कहा गया है, पश्चिम बंगाल प्रदूषण नियंत्रण board, जो 12 बुनियादी मानकों की निगरानी करता आ रहा है, के अनुसार पश्चिम बंगाल के नगरों में वायु की गुणवत्ता निर्धारित सीमाओं के भीतर है। ये मानक अंतःश्वसनीय विविक्त पदार्थ यानी आरपीएम, पीएम 10, पीएम 2.5, nitrogen dioxide, ammonia, carbon dioxide, benzene, ozone, benzopyrene, arsenic, सीसा एवं निकल थे और इनका मापन श्याम बाज़ार, बेहाला, बैरकपुर और दुर्गापुर के चार निगरानी केंद्रों पर होता है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। सजीव प्राणियों के लिए हानिकारक पदार्थों के कारण वायु, जल और मिट्टी के होने वाले संदूषण को प्रदूषण कहा जाता है। मानव स्वास्थ्य और पेड़ पौधों तथा पशुओं के स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले गैसीय, द्रव या ठोस अपशिष्ट के कारण वायुमंडल के होने वाले संदूषण को वायु प्रदूषण कहा जाता है। स्थिर वैद्युत यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक और मार्जक का उपयोग वायु प्रदूषण पर नियंत्रण के लिए किया जाता है। वायु प्रदूषण की रोकथाम, नियंत्रण एवं न्यूनीकरण के उद्देश्य से संसद ने वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में वायु प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण अधिनियम लागू किया। ध्वनि प्रदूषण का अर्थ वातावरण में मनुष्य द्वारा उत्पन्न ध्वनियों के कारण होने वाला प्रदूषण है, जिसका प्रभाव मानव एवं पशु स्वास्थ्य पर पड़ता है। प्राकृतिक जलाशयों में हानिकारक रासायनिक पदार्थों के मिलने से उत्पन्न प्रदूषण को जल प्रदूषण कहा जाता है।
मुख्य स्रोत नगर अवजल और औद्योगिक कचरा हैं। अवजल के जैव पदार्थों को नष्ट करने हेतु सूक्ष्म जीवों के लिए आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा ऑक्सीजन की मांग कहलाती है। जैव आवर्धन यानी बायोमैग्निफिकेशन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बृहत रूप से सांद्रित नाशी जीव मारक डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोएथीन यानी डीडीटी जैसे खास रासायनिक पदार्थों को आहार श्रृंखला के शीर्ष के प्राणियों को पहुँचाया जाता है। जल की पोषण शक्ति के संवर्धन की प्रक्रिया, जिससे अक्सर प्रजाति विविधता बिगड़ती है, सुपोषण कहलाती है।